Hello everyone, IAS Prep पर इतिहास की NCERT की कक्षा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम मध्यकालीन भारत के इतिहास को पढ़ रहे हैं, जिसमें हम दूसरे अध्याय पर थे और इसका हमने आधा पार्ट DISCUSS किया था। आगे हम इसको कंटिन्यू करते हैं। तो हमने गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य और पाल साम्राज्य के बारे में देख लिया था। अब हम राष्ट्रकूट के बारे में देखेंगे। यदि उत्तर भारत पर पालों और प्रतिहारों का शासन था, हमने देखा उत्तर भारत पर था, और दक्कन में राष्ट्रकूट राजवंश राज कर रहा था। दक्कन का क्षेत्र कौन सा है? आज का जो महाराष्ट्र कर्नाटक है, इसको दक्कन के क्षेत्र में उस समय रखा जाता था। इस राजवंश ने दक्कन को एक के बाद एक अनेक वीर योद्धा दिए, कुशल प्रशासक दिए, और इस राज्य की स्थापना किसने की थी? कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। तो राष्ट्रकूट राज्य की स्थापना दंतिदुर्ग ने की थी। और इनकी राजधानी कहाँ थी? आधुनिक शोलापुर के निकट मान्यखेट या मालखेड़ में अपनी राजधानी बनाई थी। राष्ट्रकूटों ने शीघ्र ही उत्तर महाराष्ट्र के पूरे प्रदेश पर अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया और जैसा हम देख चुके हैं कि गुजरात और मालवा पर इन्होंने संघर्ष भी किया प्रतिहारों से शासन स्थापित करने के लिए। यद्यपि उनके हमलों के बाद भी गंगा घाटी पर उनका अधिकार नहीं हो पाया, राष्ट्रकूटों का अधिकार नहीं हो पाया, लेकिन उन्होंने काफ़ी खजाना इससे प्राप्त किया और प्रसिद्धि भी प्राप्त की। वे वेंगी मतलब आधुनिक आंध्र प्रदेश में स्थित है कि पूर्वी चालुक्यों से भी बराबर जूझते रहे। मतलब वेंगी में उस समय पूर्वी चालुक्यों का राज था और दक्षिण में कांची के पल्लव और मदुरै के पांड्यों से भी इनका सामना होता रहा। गोविंद तृतीय और अमोघ वर्ष शायद सबसे महान राष्ट्रकूट राजा थे। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कन्नौज के नागभट्ट पर सफल सफल आक्रमण करने और मालवा को अपने साम्राज्य का अंग बना लेने के बाद तृतीय गोविंद जो था वो दक्षिण की ओर मुड़ा। एक अभिलेख से पता चलता है कि गोविंद ने केरल, पांड्य और चोल राजाओं को भयभीत किया और पल्लवों को श्रीहीन बना दिया और बाद में इसने कर्नाटक के गंगों को भी जकड़ लिया और बाद में मृत्यु को प्राप्त हुए। लंका का राजा और उसका मंत्री जिन्हों जिन्हें अपने हित हित का विचार नहीं था, बंदी बनाकर हालापुर लाए गए और लंका के जो इष्टदेव थे उनकी दो प्रतिमाएं भी मानखेट लाई गई और शिव मंदिर के सामने विजय स्तंभों के रूप में उनको प्रतिष्ठित कर दिया गया। अमोघ वर्ष ने अड़सठ वर्षों तक शासन किया, लेकिन युद्ध की अपेक्षा उसका जो था धर्म और साहित्य में उसकी ज़्यादा रुचि थी। वो स्वयं भी लेखक था और उसने राजनीति पर कन्नड़ की प्रथम कृति की रचना करने का उसे श्रेय दिया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप लोग नोट कर लीजिए। और वह एक महान निर्माता भी उसको कह सकते हैं और उसने मान्यखेट को ऐसा रूप दिया जिसके समक्ष इंद्रपुरी भी लज्जित होती थी। मतलब काफ़ी सुंदर तरीके से उसने अपनी राजधानी को सुसज्जित किया। अमोघ वर्ष के शासनकाल में राष्ट्रकूट साम्राज्य के कई जो दूर दूर के प्रदेश थे उसमें विद्रोह हुए। इन विद्रोहों को बड़ी मुश्किल से दबाया जा जा सका, लेकिन फिर जब अमोघ वर्ष की मृत्यु हो गई तो विद्रोह फिर से भड़क उठे।
अमोघ वर्ष का पौत्र तृतीय इंद्र साम्राज्य की खोई हुई समृद्धि को फिर से वापस ले आया। 915 ईस्वी में महिपाल को पराजित करने और कन्नौज को पदमर्दित करने के बाद तृतीय इंद्र अपने समय का सबसे शक्तिशाली राजा के रूप में उभरा। उस काल में भारत की यात्रा करने वाले अल मसूदी के अनुसार राष्ट्रकूट राजा बलहारा या बल्लभराज भारत का सबसे प्रतापी राजा था, उसने ऐसा वर्णन किया है। भारत के अधिकांश राजा उसकी प्रभुता को स्वीकार करते थे और उसके दूतों का आदर करते थे। विशाल, इसके पास एक विशाल सेना भी थी जिसमें बहुत सारे हाथी थे। फिर इस राजवंश का जब सबसे अंतिम प्रतापी राजा हुआ वो राजा कृष्ण तृतीय हुआ। उसने मालवा के परमारों और वेंगी के पूर्वी चालुक्यों से भी उसे लोहा लेना पड़ा और तंजौर के चोल शासक के खिलाफ भी उसने सैन्य अभियान किया। चोलों ने कांची के पल्लवों का राज्य छीन लिया था, लेकिन कृष्ण ने चोल राज प्रथम परांतक को परास्त करके चोल साम्राज्य के भी उत्तरी साम्राज्य पर इसने उत्तरी भाग पर भाग अधिकार कर लिया। इसके बाद वो दक्षिण में रामेश्वर की तरफ बढ़ा और वहाँ तक के प्रदेशों को जीतकर एक विजय स्तंभ वहाँ स्थापित किया और एक मंदिर का भी निर्माण कराया। कृष्ण की मृत्यु के बाद उसके सभी वेंगी उसके उत्तराधिकारी के खिलाफ एकजुट हो गए और नौ सौ बहत्तर ईस्वी में राष्ट्रकूटों की राजधानी मानखेट को जीतकर उन्होंने वहाँ आग लगा दी। तो इस प्रकार राष्ट्रकूट साम्राज्य का अंत हो गया। तो वेंगियों ने वहाँ आग लगा दी थी। दक्कन में राष्ट्रकूट शासन दसवीं सदी के अंत तक लगभग 200 साल तक कायम रहा। राष्ट्रकूट शासक के धार्मिक विचारों में बहुत सहिष्णुता और उदारता थी और उन्होंने न केवल शैव और वैष्णव धर्म को प्रश्रय दिया बल्कि जैन धर्म को भी बढ़ावा दिया। हमारे प्राचीन भारत से लगाकर इन सभी साम्राज्यों की विशेषता रही है कि ये लोग धर्मनिरपेक्ष ही नहीं थे बल्कि सभी धर्मों को आदर भी देते थे और उनको सम्मान देते थे। तो एक एक प्रकार से हम पाते हैं कि जो धर्मनिरपेक्षता है वो कोई हमारे यहाँ लाई गई विचारधारा नहीं है, ये प्राचीन काल से हमारी संस्कृति में व्याप्त है। राष्ट्रकूट राजा प्रथम कृष्ण ने अलोरा का प्रसिद्ध शिव मंदिर नवीं सदी में बनवाया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कहते हैं कि उसका उत्तराधिकारी अमोघ वर्ष जो था वो जैन था और उसने अन्य धर्मों को भी संरक्षण प्रदान किया। राष्ट्रकूट राजाओं ने मुस्लिम व्यापारियों को अपने राज्य में बसने की इजाज़त दी और उन्हें इस्लाम के प्रचार की भी छूट दी। ऐसा स्टेटमेंट देकर के पूछा जा सकता है। बताया जाता है कि राष्ट्रकूट प्रदेशों में मुसलमानों के अपने अलग मुखिया हुआ करते थे और कई तटवर्ती शहरों में रोजाना की इबादत के लिए उनकी अपनी मस्जिदें भी होती थी। तो इससे सहिष्णुता की जब नीति अपनाई तो इससे विदेश व्यापार में सहायता मिली, जिससे समृद्धि बढ़ी। राष्ट्रकूट राजा कला और साहित्य के महान संरक्षक थे। उनके दरबार में न केवल संस्कृत के बल्कि ऐसे अनेक कवि भी थे जो प्राकृत तथा अपभ्रंश में लिखते थे और ये दोनों भाषाएँ आधुनिक भारतीय भाषाओं की जननियाँ थीं। महान अपभ्रंश कवि स्वयंभू और उसके पुत्र शायद राष्ट्रकूट दरबार में ही रहते थे, ऐसा माना जाता है। अब हम देख लेते हैं कि राजनीतिक प्रणाली और संगठन कैसा था। इन साम्राज्यों की शासन प्रणाली गुप्त साम्राज्य तथा उत्तर भारत में हर्ष के राज्य और दक्कन में चालुक्यों के राज्य के राजनीतिक विचारों और रीति रिवाजों पर आधारित थी।
पहले की तरह राजा जो था वो सारी प्रशासनिक गतिविधियों का केंद्र था और प्रशासन का मुखिया और प्रधान सेनापति भी था। उसका एक भव्य दरबार था और सामने के हाथे में पैदल और अश्वारोही सेनाएँ सन्नद्ध रहती थीं, यानी तैनात रहती थीं। युद्ध में छीने गए हाथी और घोड़ों का प्रदर्शन किया जाता था और राजकीय सहायक सदा उसकी सेवा में तत्पर रहते थे। राजा से जो लोग मिलने आते थे वो उनकी विदाई का और उनके आगमन का नियमन भी यही लोग करते थे। राजा न्याय भी करता था और राजनीतिक और मामलों और न्याय का ही नहीं बल्कि सांस्कृतिक जीवन का भी राज दरबार केंद्र होता था। नर्तकियाँ और कुशल गायन गायक जो थे दरबार का मनोरंजन करते थे और उत्सवों के अवसर पर परिवार की स्त्रियाँ भी दरबार में उपस्थित होती थीं। और अरब लेखकों ने जैसा कि लिखा है, राष्ट्रकूट साम्राज्य में महिलाएँ पर्दा नहीं करती थी, यानी कि पर्दा की प्रथा उस समय प्रचलित नहीं थी। राजा की स्थिति सामान्यतः वंशानुगत होती थी। उस काल की असुरक्षा को देखते हुए चिंतक लोग राजा के प्रति संपूर्ण निष्ठा और आज्ञा पालन की प्रवृत्ति पर जोर देते थे। आए दिन लड़ाइयाँ होती रहती थीं। राजा अपने राज्य के अंदर शांति सुव्यवस्था कायम रखने की कोशिश करता था, लेकिन बहुत दूर तक उसकी पहुँच नहीं थी। मातहत राजा और स्वतंत्र सरदार अपने सीधे प्रशासन के अधीन आने वाले क्षेत्रों को प्रायः सीमित कर देते थे। वहाँ पे मतलब उनका प्रशासन चलता था। मेधातिथि नामक एक समकालीन लेखक का विचार था कि व्यक्ति को शस्त्र धारण करने का अधिकार है, क्योंकि उसे चोरों और हत्यारों से अपनी रक्षा करनी है। और उसका ये भी विचार उचित है कि अन्यायी राजा का विरोध करना उचित है, ये भी उसका विचार था। इस प्रकार राजा के असीम अधिकारों और विशेष अधिकारों के संबंध में मुख्य रूप से जो पुराणों में कहा गया वो सभी चिंतकों को स्वीकार उस समय नहीं था। उत्तराधिकार के नियम कठोर रूप से निर्धारित नहीं थे, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सामान्यतः उत्तराधिकार ज्येष्ठ पुत्र को प्राप्त होता था, सामान्यतः ऐसा होता था, लेकिन ऐसे बहुत से उदाहरण भी मिलते हैं कि ज्येष्ठ पुत्र को अपने छोटे भाइयों से लड़ना पड़ा और वे पराजित भी हुए, जैसे कि राष्ट्रकूट शासक ध्रुव और चतुर्थ गोविंद ने अपने ज्येष्ठ भाइयों को अपदस्थ किया। कभी-कभी राजा अपने ज्येष्ठ या किसी भी अन्य विशेष प्रिय पुत्र को युवराज पद दे देता था। उस स्थिति में युवराज राजधानी में उपस्थित रहकर प्रशासन में राजा का हाथ बटाता था और कनिष्ठ पुत्रों को कभी-कभी प्रांतीय शासक नियुक्त कर दिया जाता था। सामान्यतः राजकुमारियों को सरकारी पदों पर नियुक्त नहीं किया जाता था। इसका एक अपवाद भी मिलता है। अमोघ वर्ष प्रथम की पुत्री चंद्रोबलब्बे ने कुछ काल तक रायचूर दोआब का प्रशासन संभाला था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पूछा जा सकता है। राजा को सलाह मशविरा देने के लिए सामान्यतः कई मंत्री होते थे। आमतौर पर प्रमुख परिवारों से राजा मंत्रियों का चयन करता था और उनकी स्थिति भी वंशानुगत होती थी। उदाहरण के लिए एक ब्राह्मण परिवार के एक के बाद एक चार सदस्य धर्मपाल और उसके उत्तराधिकारियों के महामंत्री हुए हैं। और ऐसे मामलों में मंत्री बहुत शक्तिशाली बन सकते थे क्योंकि उनका वंशानुगत स्थिति थी। यद्यपि हमें केंद्रीय सरकार के कई विभागों के उल्लेख देखने को मिलते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता चलता कि कितने विभाग वास्तव में मौजूद थे और कैसे काम करते थे। इसका पूरा विवरण नहीं मिला है। पुरालेखीय तथा साहित्यिक स्रोतों से लगता है कि लगभग हर राज्य में विदेशी मामलों और राजस्व विभाग का एक मंत्री हुआ करता था।
और इसके अलावा कोषाध्यक्ष, सेनापति, मुख्य न्यायाधीश और पुरोहित भी होते थे। एक व्यक्ति एक से अधिक पदों पर भी नियुक्त किया जा सकता था और शायद किसी एक मंत्री को प्रधानमंत्री माना जाता था, जिस पर राजा अन्य मंत्रियों की अपेक्षा अधिक भरोसा करता था। पुरोहित को छोड़कर सभी मंत्रियों से अवसर आने पर सैनिक अभियानों का नेतृत्व करने की भी आशा की जाती थी। और हमें अंतापुर के अधिकारी भी देखने के भी उल्लेख मिलते हैं, क्योंकि राजा समस्त सत्ता का स्रोत होता था, इसलिए अंतापुर के अधिकारियों ने काफ़ी महत्वपूर्ण स्थिति प्राप्त कर ली थी। साम्राज्य के अनुरक्षण तथा विस्तार के लिए सैन्य बल बहुत महत्वपूर्ण थे। हम अरब यात्रियों के विवरण के हवाले से बता चुके हैं कि पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट राजाओं के पास विशाल और सुसंगठित पैदल सेना और अश्वारोही वाहिनियाँ थीं। इसके अलावा इनके पास हाथी भी होते थे जो प्रशिक्षित थे और हाथियों को शक्ति का स्तंभ माना जाता था उस समय और वे बहुत मूल्यवान भी थे। पाल राजाओं के पास सबसे अधिक हाथी थे। राष्ट्रकूट और प्रतिहार राजा समुद्री मार्ग से अरब देश और पश्चिम एशिया से थल मार्ग से मध्य एशिया से भी बड़ी संख्या में घोड़ों का आयात करते थे। प्रतिहारों के पास सबसे समर्थ अश्वारोही सेना भी थी, ऐसा विश्वास किया जाता है। रथों का कोई उल्लेख यहाँ पर नहीं मिलता है। मालूम होता है कि युद्ध में अब उनका उपयोग नहीं होता था। कुछ राजाओं के पास, खासतौर पर राष्ट्रकूटों के पास बहुत से किले हुआ करते थे और उसमें विशेष सैनिक रखे जाते थे और उनके स्वतंत्र सेनापति अलग से होते थे। पैदल सेना में नियमित और अस्थायी दोनों तरह के सैनिक होते थे। इसके अलावा जो मातहत थे राजा के, उनके द्वारा भी सुलभ कराए जाते थे सैनिक, वो भी पैदल सेना में शामिल होते थे। और नियमित सैनिक जो थे वो बहुधा वंशानुगत होते थे और कभी कभी उन्हें पूरे भारत के अलग अलग क्षेत्रों से भी भर्ती किया जाता था। उदाहरण के लिए पालों की पैदल सेना में मालवा खास मतलब असम को कहा गया है और लाट मतलब दक्षिण गुजरात और कर्नाटक के सैनिक भी शामिल थे। पाल राजाओं और शायद राष्ट्रकूटों की भी अपनी अपनी नौसेनाएँ थीं, लेकिन ये सेनाएँ कितनी थीं, उनका संगठन कैसा था, इसके बारे में कोई खास जानकारी हमको नहीं मिलती। साम्राज्य के कुछ प्रदेशों के प्रशासन की व्यवस्था सीधे केंद्र से होती थी, लेकिन कुछ प्रदेशों का प्रशासन मातहत यानी वैसल सरदारों के हाथों में होता था। आंतरिक मामलों के संबंध में मातहत सरदार जो थे वो स्वशासी थे, उन पर राजा के प्रति वफादार रहने की लेकिन पाबंदी होती थी। साथ ही उन्हें राजा की अधीनता सूचक निश्चित कर या नजराना भी देना पड़ता था। ऐसा स्टेटमेंट पूछा जाए तो ये सही है। और उसकी सेवा में निर्धारित संख्या में सैनिक भी सुलभ कराने पड़ते थे। जरूरत पड़ने पर ऐसे सरदार के एक लड़के को दरबार में बुलाकर वहीं राजा की सेवा में रखा जाता था। तो इस तरह क्या होता था कि माता सरदार विद्रोह न करे, क्योंकि उनका पुत्र जो था वो राजा के कब्जे में होता था। विशेष अवसरों पर इन सरदारों को राजदरबार में हाजिरी भी बजानी पड़ती थी, क्योंकि ये उनके मातहत थे। और <clears throat> कभी कभी उन्हें अपनी किसी लड़की का विवाह राजा या उसके किसी बेटे से भी करना पड़ता था। लेकिन जो मातहत सरदार थे वो हमेशा स्वतंत्र हो जाने को उत्सुक रहते थे। स्वतंत्रता तो सबको प्यारी होती है। बहुधा उनके और उनके अधिराजा के बीच लड़ाइयाँ भी होती थी। उदाहरण के लिए राष्ट्रकूटों को वेंगी और कर्नाटक के मातहत सरदारों से हमेशा लड़ते रहना पड़ा। इस प्रकार प्रतिहारों को मालवा के परमारों और बुंदेलखंड के चंदेलों को काबू में रखने के लिए भी उनको भी संघर्ष करना पड़ा। पाल और प्रतिहार साम्राज्य के प्रत्यक्ष शासित प्रदेश जो थे, यानी कि जो भुक्ति थे, यानी भुक्ति मतलब प्रांत और मंडल और विषय मतलब जिला, उसमें विभाजित थे। भुक्ति का जो शासक था उसको उपरिक कहते थे, यानी प्रांत का जो शासक था उसको उपरिक कहते थे और विषय का प्रशासक विषयपति कहलाता था। उपरिक से भू राजस्व वसूल करने और अपनी भुक्ति में सेना की सहायता से शांति व्यवस्था कायम करने की आशा की जाती थी। विषयपति से भी अपने इलाके में यही काम करने की अपेक्षा रखी जाती थी। इस काल में छोटे छोटे सरदारों की संख्या में वृद्धि हुई। ये लोग सामंत या भोगपति कहलाते थे और कई कई गांवों पर इनका प्रभुत्व हुआ करता था। विषयपतियों और इन छोटे सरदारों में आपस में मिल जाने की भी प्रवृत्ति रहती थी। बाद में इन दोनों के लिए फिर भेद खत्म कर दिया गया और दोनों के लिए सामंत शब्द का प्रयोग होने लगा। राष्ट्रकूट राज्य में प्रत्यक्ष शासित जो प्रदेश थे, यानी कि राष्ट्र प्रांत को कहते थे, विषय और भुक्ति में बटे हुए थे। यहाँ थोड़ा सा स्थिति चेंज है। राष्ट्र के प्रधान को राष्ट्रपति कहते थे, ठीक है, वहाँ भुक्ति कहा जा रहा है प्रांत को प्रतिहार शासन में, और यहाँ प्रांत को राष्ट्र कहा जा रहा है, और यहाँ पे राष्ट्र के जो प्रधान है उसको राष्ट्रपति कहा जा रहा है। वो उन्हीं दायित्वों का निर्वाह करता था जिन्हें पाल और प्रतिहार राजाओं में उपरिक निभाते थे। उपरिक वहाँ होता था भुक्ति का जो प्रधान होता था। विषय जो था वो आधुनिक जिले के समान हुआ करता था और भुक्ति जो था वो उससे छोटी इकाइयों को कहा जाता था। जबकि प्रतिहार में, पाल और प्रतिहार में क्या था, भुक्ति प्रांत था, सबसे बड़ी इकाई था। पाल और प्रतिहार साम्राज्यों में विषय से नीचे की इकाई पत्तल कहलाती थी, ठीक है, जबकि यहाँ पे भुक्ति कहलाती थी। ये आप लोग कहीं नोट कर लीजिएगा ताकि कंफ्यूजन खत्म हो जाए। इन छोटी इकाइयों की ठीक ठीक क्या भूमिका रहती थी इसके बारे में नहीं पता है, और ऐसा लगता है कि उनका मुख्य कार्य भू राजस्व की वसूली और कुछ कुछ शांति व्यवस्था कायम रखना था। सबसे महत्वपूर्ण यही दो काम हुआ करते थे। ऐसा भी पता चलता है कि सभी अधिकारियों को भुगतान लगान मुक्त भूमिदानों के जरिए किया जाता था और इससे स्थानीय अधिकारियों और वंशानुगत सरदारों और छोटे मातहत राजाओं के बीच का भेद तिरोहित यानी समाप्त होता जा रहा था। इस प्रकार कभी कभी राष्ट्रपति या प्रांतीय शासक को मातहत राजा की स्थिति और विरुद्ध हासिल होता था, मतलब वो उनके बराबर आ जाते थे और विरोध हो जाता था आपस में। इन क्षेत्रीय विभाजनों के नीचे गांव आता था। गांव जो था वो प्रशासन की बुनियादी इकाई होता था। गांव का प्रशासन मुखिया और पटवारी चलाते थे और ये दोनों पद भी सामान्यतः वंशानुगत होते थे और उनके किए जाने वाले जो भुगतान का तरीका भी वही था, लगान रहित भूमि का दान। मुखिया को अपने कामकाज में अक्सर गांव के बुजुर्गों की सहायता मिलती थी, जो ग्राम महाजन या ग्राम महत्तर कहलाता था। स्रोतों से ये भी पता चलता है कि राष्ट्रकूट राज्य में खास तौर से कर्नाटक स्थानीय में स्थानीय विद्यालयों, तालाबों, मंदिरों और सड़कों की देखरेख के लिए ग्राम समितियां भी हुआ करती थीं। न्यास के तौर पर पैसा और संपत्ति भी उनके सुपुर्द सुपुर्द की जाती थी, जिसकी व्यवस्था उनकी जिम्मेदारी होती थी। ये समितियां मुखिया से घनिष्ठ सहयोग करते हुए काम करती थीं और उन्हें राजस्व का एक निश्चित प्रतिशत दिया जाता था। ये समितियां छोटे मोटे विवादों का भी निपटारा करती थीं, जो गांव स्तर पर कोई विवाद हो जाता था। शहरों में भी इसी तरह को समितियां होती थी, जिसमें श्रेणियों अर्थात ये कुछ प्रॉब्लम आ गई है, एक मिनट सॉरी, शहरों में भी ऐसी समितियाँ होती थी जिसमें श्रेणियों अर्थात विभिन्न पेशों में जो लगे हुए लोग थे उनके जो संगठन थे, श्रेणियों मतलब व्यापारियों की श्रेणियाँ होती थी, उनके प्रधान भी शामिल किए जाते थे। शहर और उसके आसपास के इलाकों में शांति व्यवस्था कायम रखने की जिम्मेदारी कोष्ठपाल या कोतवाल की थी। अभी भी कोतवाल शहर में होते हैं। कोतवाल को लेकर बहुत सी कथा कहानियाँ गढ़ी गई हैं। दक्कन में वंशानुगत राजस्व अधिकारी नाड कवुंडो या देश ग्रामकूटों का उदय इस काल की प्रमुख विशेषता है। मालूम होता है वे वही काम करते थे जो महाराष्ट्र में देशमुख और देशपांडे लोगों के जिम्मे आया। दक्कन में वंशानुगत राजस्व अधिकारियों और उत्तर भारत में छोटे छोटे सरदारों के उदय का, जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं, भारतीय समाज और राजनीति पर अत्यंत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। जैसे जैसे इन वंशानुगत अधिकारियों और सरदारों की शक्ति बढ़ती गई, केंद्रीय शासक के लिए भी उन पर अपनी सत्ता को बनाए रख पाना मुश्किल होता चला गया। और जब हम कहते हैं कि सरकार का सामंतीकरण या फ्यूडलाइजेशन हो रहा था, तो हमारा तात्पर्य वस्तुतः इसी स्थिति से होता है। सामंतवाद की चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं कि जब सबके पास थोड़ी थोड़ी शक्ति हो जाएगी, भूमि हो जाएगी, तो वो अपने आप में स्वायत्त होने लगेगा, स्वतंत्र होने लगेगा, और तो केंद्रीय सत्ता क्या होगा, कमजोर हो जाएगी। इस काल की एक और बात ध्यान रखने लायक है, राज्य और धर्म का संबंध। तो इस काल के कई राजा शिव या विष्णु के निष्ठावान भक्त होते थे और कुछ जो थे वो बौद्ध धर्म या जैन धर्म की शिक्षा में विश्वास करते थे। उन्होंने ब्राह्मणों या बौद्ध विहारों या जैन मंदिरों को जी खोलकर उन्होंने दान किया और आमतौर पर सभी धर्मों को वो संरक्षण देते थे, लेकिन और किसी पर किसी भी धर्म में विश्वास रखने के लिए अत्याचार नहीं करते थे। यहाँ तक कि उन्होंने मुस्लिमों का भी स्वागत किया और अपने राज्य में उन्हें इस्लाम प्रचार करने की भी छूट दी। सामान्यतः राजा से ये आशा नहीं की जाती थी कि वो प्रचलित रीति रिवाजों में दखलंदाजी करेगा या धर्मशास्त्रों के नाम से प्रसिद्ध विधि ग्रंथों में निर्दिष्ट जो आचार संहिता है उसमें हस्तक्षेप करेगा। हाँ, ब्राह्मणों और चार वर्णों की सामाजिक व्यवस्था की रक्षा करना और उसका को उसका दायित्व अवश्य माना जाता था। पुरोहित से इस मामले में उसका मार्गदर्शन करने की अपेक्षा रखी जाती थी, लेकिन इससे ये नहीं समझना चाहिए कि पुरोहित राजकाज में दखल देता था या राजा पर उसकी हर बात में चलती थी, ऐसा भी सही नहीं है। इस काल में धर्मशास्त्र के सबसे प्रमुख जो व्याख्याता थे वो मेधातिथि थे और उनका कहना था कि राजा की सत्ता का स्रोत धर्मशास्त्र, जिसमें वेद भी शामिल है, और अर्थशास्त्र दोनों ही है। उसके नागरिक कर्तव्य या राजधर्म राजनीति के सिद्धांतों अर्थात अर्थशास्त्र पर आधारित होने चाहिए। इसका मतलब वस्तुतः यह था कि राजनीति और धर्म को तत्वतः एक दूसरे से अलग रखा जाए। धर्म राजा का व्यक्तिगत कर्तव्य था। इस प्रकार राजा पर पुरोहित का या उनके द्वारा प्रतिपादित जो पवित्र नियम थे उसका दबदबा नहीं होता था। मतलब धर्मनिरपेक्षता की जो अवधारणा थी वो उस काल में भी लागू थी और राज्य पर धर्म का मतलब कह सकते हैं कि धर्म जरूर राज्य में शामिल था, लेकिन वो उसके ऊपर आरोपित नहीं था और उसी के हिसाब से राजकाज निर्धारित नहीं होता था। ये धर्मनिरपेक्षता आज भी हमारे संविधान का मूलभूत विषय है और प्रस्तावना में इसको उल्लिखित भी किया गया है। तो इस प्रकार ये चैप्टर हमारा समाप्त हो गया है। इसमें जो यहाँ पे प्रश्न दिए हुए हैं जैसे इसमें बहुत सारी ये शब्द और अवधारणाएँ, तो इनको एक बार अगर हम नोट करके रिवाइज़ कर लेंगे तो हमें हमेशा के लिए याद हो जाएगा। आप लोग वीडियो देखते रहिए और ये क्लास चलती रहेगी, भले ही थोड़े थोड़े व्यवधान आते रहें। सहयोग करते रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।